कि मानने ये चेर्मिन साथ को है कश्मीर के बारे पांच अगस्त 2019 को आर्टिकल 370 खतम हुआ ठीक मानते हैं कि आर्टिकल 370 रूलिंग पार्टी का एक एजंडा था लेकिन मेरी समझ में आज तक नहीं आया मैंने कभी भी मैंने दरजनों बलके सेंकडों स्पीचिज जब मैं चोथी पांचवी कलास से था तब से अटल बिहारी वाज़ पे जी के सुने हैं जब भी वो जमू आते थे और भाशन करते थे साल में एक दो दफा आते थे और यहां पार्ल पी उनके एज़ प्रधान मंतरी सिंख्डु भाशन सुने मैंने एक बार भी माननी अटल बिहारी वाज़ पाई जी या उस वकित के होम मिनिस्टर या ग्रेह मंतरी या बीजेपी का एक लीडर एक एमपी नहीं सुना हूँ पांच अगस्त दोजार उनीस तक जिसने किसी सभा में या किसी जगा ये डिमांड की हो या किसी मैनिफेस्टो में ये डिमांड की हो कि स्टेट के दो हिस्से और यूटी बनाए जाए सर मैं अंडर्स्ट्रेंट कर सकता हूँ और उसमें मैं समर्थन करता हूँ ले डिस्टिक करगिल डिस्टिक नहीं ले डिस्टिक लडाक में दो डिस्टिक हैं करगिलो ले सिर्फ एक ले डिस्टिक यूनिय टेरिटरि बाहर है इतनी बड़ी स्टेट जो आगबर बादशाह के जमाने से लेकर आज लगए इस कंट्री की सबसे बड़ी स्टेट थी और शायद दुनिया में डिली के बगएर अगर किसी स्टेट को दुनिया जानती है वो कश्मीर को जानती उसकी historical background उसकी beauty की वज़ा से दुनिया मैं दुनिया की बात करता हूं दिली के बात कियोंके दिली kapital है इसके बात कोई दुनिया के सब head of states and head of government and foreignness से बचेंगे तो शायद कोई भी ऐसा आदमी नहीं होगा जो कश्मीर को नहीं जानता हूं तो उस स्टेट को हमने एक यूनिंट अरिटरी बना के रखा मेरी आज तक समझने वो कोई कोई आके मुझे तो समझाए कि ये क्यों बनी सर जो बताये गे थी मैं ये कहना चाहता था कि आज इतना लाइंड आडर से है इस से सव गुना लाइंड आडर जब स्टेट थी अच्छे थी मिलिटेंसी जब गार्मट थी स्टेट थी मिलिटेंसी सबसे कम थी और आज सबसे हाइस्ट डिवलेपमेंटल वर्क सबसे अच्छे थे जब state government दी थी कहा चाहिए कोई भी हो चाहिए बीजेपी और टीडीपी की government ही क्यों नहीं हो मैं state run government करता हूँ कोई chief minister गन्दा developmental work सबसे ज़्यादा चल रहे थे आज कोई developmental work नहीं चल ला है कई जो parameters है education से health से लेकर बाकी जोतने parameters मैं उनको दुबारा नहीं बताना चाहता हूँ मैं पिसले दफ़ाई साथन में बोल चका तक्रीमां 30-40 ऐसे parameters हैं जो national average से भी अच्छे है और क्या परवान चाहिए कोई caste कोई communalism कोई जमू और कोई कश्मीर के बीच में कोई हिंदू कोई मुसल्मान कोई सिक्क के बीच में लड़ाई नहीं थी सराज टूरिजम खतम हो गया ये अभी कुछ टूरिस्ट गुलमर्ग में हमने देखे लेकिन गुलमर्ग में कुछ टूरिस्ट जो जाएंगे सीधे एरपोर्ट से उतर कर गुलमर्ग वो एक फाइव स्टार होटल का भला होगा उससे कश्मीर के टेक्सी वाले का टांगे वाले का दुकानदार वाले का हैंडी किराफ्ट वाले का फाइदा नहीं होगा साथ उससे जो छोटे हजारों छोटे होटेल्स है फाइव स्टार दो तीन तो हैं लेकिन हजारों छोटे होटेल्स हैं गैस्ट हाउस में जिन पर लाखों लोग निर्भार हैं क्योंकि उन होटल में जो स्टाफ है वो सब दो साल से घरों में बैठे हैं क्योंकि एक टूरिस का रिस्टोरंट का यह जो होटल है उसका दर्वाजा नहीं खुलता तो टूरिजम खतम होगी यहाँ सर्थ एजूकेशन खतम होगी पहले चार पांच मेहने तो सब स्कूल कॉलजि यूंस्टी 6 मेहने बंद रहे फिर कोईड आया उसके वज़ा से बंद रहे अभी तक बंद है सर्व उस स्टेट में डिवलपमेंट कैसे हो सकती है जहां दो दो साल कॉलज स्कूल और यूंस्टी बंद रहे सर आपकुरकर से स्टेट गामठ गामट ने शुरू किया है आउनलाइन लेकिन आउनलाइन कहा आट मेहने तो टेलिफॉन हीनी था अब टेलिफॉन है तो 2G है सर 2G कहां चलता है 4G की मांग है तो वो नहीं हो रहा इसलिए एजूकेशन भी जीरुब हो गई प्राइवेट स्कूल बंद हो गए क्योंके प्राइवेट स्कूल ने गांवेंट बताया है, नो अटेंडेंस नो पे, उनके प्राइवेट स्कूल में जो टीचर्स थे, उनको छुटी पे भेज दिया गया, प्राइस कंड्रोल कोई नहीं, रोड्स की हालत बहुत खराब, बीच का एक पैक, बटोट से लेकर बानहाल तक 30 किनुमेटर का है, साड़े छे साल से वो अभी तक नहीं बन रहा है, मैं जिसकी वज़ा से फ्रूट पिछले साल तो तबाह हो गया था दो साल पहले, पिछले साल वो एक-एक महिना सड़क पर रहा, क्योंके बानहाल और बटोट के बीच में सड़क बन थी, और वो सब फूरूट प्रक्स में सड़क गया, तो ये हालत, इसलिए इस हालत को, हाँ, मैं एक चीज़ के लिए बदाई देता हूँ, जो अच्छी बात है उसको बदाई देना चाहती, आपने डेडी सी के अलेक्शन किये थे, ये हमारी बहुत परानी मांग थी, कि पंचायत राज सिस्टम, जो राजीव जी ने शुरू किया था, वो जमु कश्मीर में लागो होना चाहिए, जब मैं सास मंतरी था, तो हमने अपनी पार्टी में रेजुलिशन मुग करने के लिए, मैं यहां से चला गया, अपनी पार्टी में रेजुलिशन मुग करने के लिए, कि इसको रागो होना चाहिए, लेकिन कुछ कारणों से कॉलिशन, गामन्ट्स में कई मजबूरियां आती हैं, तो ये बहुत अच्छा कर्दम हुआ है BDC का और DDC का उसके लिए में सरकार को बहुत मधाई देना चाहता हूआ जो अच्छी बात है उसको अच्छी है लेकिन बाकी मानिय परधान मंतरी जी कुछ नहीं है कुछ दिखाये ने इसलिए मेरा सरकार से मानिय परदान मंतरी जी से निविदन है कि अगर उस स्टेट को डिवलिप होना है और मैं कई बार कह चुका हूँ शायद मानिय परदान मंतरी जी जब पहले 2015 में याद होगा कि नार्थ एस्ट और जमो कश्मीर हमारे लिए बहुत जरूरी है हम नार्थ एस्ट और जमो कश्मीर में कोई धी ऐसा कदम न ले जिसकी वज़ा से जमो कश्मीर लदाक मिलाकर और नार्थ एस्ट के डूग नाराज हो जा ये बॉर्डर स्टेट्स हम को जो पंजाब स्वारी पंजाब हम को इंडरा गांदी ने यही सिखा आए मैं बहुत चोटी उमर में उनके साथ मंतरी बना थे उनने यही सिखा आए कि हम कई फ्रंट्स पे नहीं लड़ सकते हम पाकिस्तान पे भी लड़े से भी लड़े हम चीन से भी लड़े और फिर जो बॉर्डर पे कि वहां हम लदाख के लोग भी नाराज हो जाएं आप कहेंगे उनको यूटी मिली खुश होगे नहीं लदाख के लोग खुश नहीं है क्योंके 35A में उनकी जमीन कोई भी खरीच सकता है नोकरी पहले जब था था ये आर्टिकल 370 कोई बाहरवाला नोकरी नहीं कर सकता है आज कोई भी बाहरवाला वहां कलर्क भी जा सकता है पेवन भी जा सकता है तो इसलिए वो भी नाराज है जाप कहेंगे जमुवाले एक खुश है जमुवाले भी खुश नहीं है क्योंके लेंड सबसे अगर कोई खरीदेगा बाहर वाला तो जमू में खरीदेगा क्योंके पंजाब और जमू पास में है कश्मीर में शायद खरीदेगा या नहीं खरीदेगा इसी तरह से जमू में क्यों दो दफ़ा एक दफ़ा तो कोट की एक सव पोस्ट के लिए कलरकल पोस्ट के लिए जगा निकली थी आल इंडिया निकला इडविटीजमेंट लेकिन पंद्रा दिन में हाई कोट को भी विड्रा करना पड़ा क्योंकि अंदोलन हुआ जमू में क्या अगर कलर के लिए भी पूरा यूपी और बिहार से या तावनाडू कहीं से भी आएगा तो हमारा कलर कहां से भाएगा विड्रॉ करना पड़ा एक डिग्री कॉलिज के लिए फिर इसी तरह के छोटे लेवल के इंट्रियूज निकले थ जमू का अनपलाइड खुश नहीं है तो कश्मीर जमू और लदाक मानिये परदान मंतरी जी कोई भी खुश नहीं है क्योंकि आर्टीकल 37 में दो तीन प्रोजिंट्स थे जिसकी वज़ा से जमीन कोई बाहर नहीं खरी सकता और ये पहली जगा नहीं है हमाचन में कोई नही खरी सकता नार्थीस में नहीं कोई खरी सकता हमारे सी स्टी की जमीन कोई पूरे देश बर नहीं खरी सकता तो ये कोई अनबोत चीज नहीं थी कि जमू कश्मीर नहीं खा लिया सब कुश ऐसा तो पूरे हिंदुस्तान में है तो मेरी आप से निवेदन करना है कि अगर दुश्मनों से लड़ाई लड़नी है तो हमने अपने लोगं को confidence में देना है और उनको प्यार देना है प्रेम देना है मुहबत से किठे रखना है तो आप से मेरा नुईदन होगा कि बिल इस सदन में लाएं और statehood को आप वापस restore करें और statehood देकर जमो कश्मीर में विधान सबा के election हो जाएं इन्हीं शब्दों के साथ मैं राश्पदी जी का धन्यवाद करता हूं परी पार्टी की तरफ से कि उन्हों दोनों आपसुस को संभूजुत किया बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्हों दोनों दोनों आपसुस का धन्यवाद कि उन्हों दोनों आपसुस का धन्यवाद